आयुर्वेद में एक बहुत बड़ा अध्याय है उसका नाम है दिन चर्या दिन चर्या के अध्याय में सबेरे सोकर उठने से राट तक सोने में क्या-क्या करना चाहिए उसके सारे नियम है तो उस अध्याय की अनुसार हमेशा इसनान करने का सबसे अच्छा समय है सुबह का समय उसमें उठने का ये है कि साड़े चार बज़े के आसपास उठ जाना चाहिए और इसनान का समय उसमें है छे से साड़े छे बज़े का तो सुब़े छे साड़े छे बजे के आसपास आफ इसनान कर लिए अभी घर्मियों में तो आसान है लेकिन आप बोलेंगे जी ठंडी के दिनों में इसनान करना सुब़े छे साड़े छे बजे मुश्किल है तो आपकी सुविधा के अनुसार आप करिए लेकिन इसनान हमेशा सुबह करना ही सबसे अच्छा होता ये क्यों होता है ये मैं अभी थोड़ी देर बाद बताने वाला शाम का भी इसनान होता है लेकिन वो रोगियों के लिए है कुछ खास भीमारियां दिनको है उनको शाम का इसनान बहुत अच्छा होता है लेकिन सभी स्वस्थ लोगों को सुबह का इसनान अभी इनोंने एक प्रश्ण पूछ लिया है अभी चर्चा हो रही थे ना इसनान की तो इन्होंने पूछ लिया कि गरम पानी का इसनान या ठेंडे पानी का इसनान आयर वेट में बहुत इस्पष्टता से लिखा गया है कि गरम पानी से कभी भी इसनान नहीं करना चाहिए गरम पानी पीना चाहिए इसनान में हमेशा थंदा पानी ही रखना चाहीँ थंदे पानी से मतलब जो सामान में तापमान का पानी है वही पानी से इसनान करना अच्छा होता है और अगर आपको कोई बहुत बड़ी मजबूरी है मान लिज़े आपको जौर होए जो अर्मने फीवर है बुखार है बहुत तेज बुखार है और आप नहाना चाहते हैं तो ऐसी इस्थती में गरम पानी उप्यूप कर सकते हैं अगर स्वस्थ है शरी तो बिल्कुल भी गरम पानी से मत नहीं नहीं तो बीमारी आएगी और आयुवेट में बहुत सकती के साथ एक सूत्र लिखा गया है बागमट्ट सहिता में कि सिर के उपर घरम पानी अगर आप ने डाला तो तयार रहिए 123 रोग आपकी जिंदगी में आएंगे सिर के उपर अगर घरम पानी डाला तो 123 रोग आपके जीवन में आएंगे मानिसिक रोग भी हो सकते हैं वो और शारीरिक रोग भी हो सकते हैं इसलिए सिर्ख के ऊपर तभी भी गरम पानी मट डाई वैसे तो गरम पानी से नहाई है मत में आपसे कैसा लेकिन आपका दिल नहीं मानता शरीर नहीं मानता आदत बुरी पड़ गई है महराश्टर के लोगों को ये बहुत बुरी आदत है गर्मी में भी गरम पानी से भात है तो अगर आदत बुरी पढ़ गई है शरीर को लग गया है इसका तो आप ऐसा करिए कि गरम पानी शरीर के किसी भी अंग पर डालिए सिर को मट डालिए सिर को डालने के लिए ठंडा ही पानी रखिए सादरान पानी सिर और आँख ये दोनों गरम पानी से बचने चाहिए क्यों बचने चाहिए कारण में बता देता ये सिर और आँख दोनों जो है न कफ का इस्थान है हमारे शरीर में तीन दोश होते हैं वात पित और कफ तो ये जो सिर है सिर यहां सबसे ज़्यादा कफ रहता है आँख और सिर में सबसे ज़्यादा कफ रहता है और कफ और गरम पानी की खतरनाथ दुश्मनी अगर गरम पानी दें तो कफ और तेजी से बवता है इसलिए सिर और आँख दोनों को गरम पानी से बचाना चाहिए आँखों को कभी भी धोना हो तो थंडे पानी से ही धोए सिर को कभी भी धोना हो तो थंडे पानी से ही धोए बाकी शरीर को थोड़ा गरम पानी डालने सो चलेगा नहीं तो मेरा सुझाओ है कि गरम पानी डाली है यह मैं ठंडे पानी से ही ना आए आदत डाल दीजे शरीर में आदत पड़ जाए जी ठंड काल में ठंड काल में भी आप कोशिश यह करिए कि बहुत गरम पानी ना रहे कोमट पानी रहे हलका गरम पानी रहे गुनकुना पानी रहे बहुत गरम पानी उस समय भी अच्छा नहीं है शरीर के लिए पानी का ठंडी से कोई संबन नहीं है आपके दिमाग में एक बहुत बड़ी गैर समझ है वो ये कि ठंड पानी से नहाएंगे तो सर्दी हो जाएगी सर्दी का पानी से कोई रिष्टा नहीं है सर्दी का रिष्टा पोट से है पोट खराब होगा तो जरूर सर्दी होगी जिनको संडा साफ नहीं होती बार-बार जिनको कोश्ट बड़ता रहती है मल बड़ता रहती है कबजियत रहती है उनको ही सर्दी सबसे जादा होती है पानी का सरदी से कोई संबंद नहीं है इस बात को दिमाग से निकाल दीजे कि ठंडे पानी से नहाने से सरदी होती है बिल्कुल नहीं होती है सरदी उनको होती है जिनको पोट साफ नहीं होता उन्हीं को सरदी होता ये कई समय में घरम पानी में लिया उसके बाद पेंदा भी दोनों पानी से नहाई सिखने गाई ये उनके लिए है जिनको शरीर में कोई भयंकर दर्द है अगर शरीर में आपको मसल्स पेन है दो तरह के पेन होते हैं एक तो बोन्स में हैं हड्डियों में और दूसरा माश पेशियों माश पेशियों का अगर कोई भयंकर दर्द है तो ठंडे गरम पानी से नहाने पर बहुत आराम मिलेगा एक बार ठंडा पानी डालिए फिर गरम पानी फिर ठंडा फिर गरम तो माश पेशियों का दर्द आपका पतम हो जाएगा लेकिन अगर स्वस्थ हैं आप तो ऐसा मत करिए खाली ठंडे से ही नहाना की